हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik. CA foundation June 2024 का अटेम्प्ट देने वाले बच्चों के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज लेकर आया हूं। बच्चे तैयारी तो कर रहे हैं जून में पेपर देने की, लेकिन दोस्तों पेपर आप तब दे पाओगे जब आप CA Foundation June 2024 में नई स्कीम के तहत रजिस्टर करा लोगे। रजिस्टर कराने की लास्ट डेट आपको पता होनी चाहिए, जो कि 1 फरवरी 2024 से पहले आपको रजिस्टर कराना है, यानी 31 जनवरी तक रजिस्टर करा लोगे तो आप जून के पेपर में बैठ पाओगे। अब मैंने अपने टीचिंग करियर में बहुत सारे ऐसे बच्चे देखे हैं जो रजिस्टर तो टाइम पे करा लेते हैं, लेकिन फिर भी वो अपना CA Foundation का पेपर नहीं दे पाते। कारण क्या है? कारण यह है कि CA Foundation के लिए जब आप रजिस्टर कराते हो तो आपको उसके बाद एक एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना होता है, वो फॉर्म भी फिल करना जरूरी है। वो कब आएगा? वो राज्य जो जून 2024 का पेपर दे रहे हैं ना, उन लोगों के लिए वो फॉर्म फरवरी के महीने में आएगा। अभी आईसीआई ने उसकी डेट अनाउंस नहीं की है, जैसे ही अनाउंस कर देगा आईसीआई की वेबसाइट पे भी दिखेगा और मैं भी बताऊंगा। इसके बाद जो बच्चे दिसंबर में पेपर देना चाहेंगे, मान लो दिसंबर 2024 का पेपर देना चाहते हैं, तो उनके लिए भी रजिस्ट्रेशन फॉर्म अभी खुले नहीं है, खुल जाएंगे 1 अगस्त से पहले उनको रजिस्टर कराना होगा और अगस्त के महीने में ही एग्जामिनेशन फॉर्म भी आ जाएगा। वो डिटेल मैं आईसीआई के डॉक्यूमेंट से आपको दिखाना चाहता हूं ताकि स्ट्रिक्टली ये चीज आप वेरीफाई भी कर पाओ। आईसीआई का ये डॉक्यूमेंट है दोस्तों, और कुछ और रेलेवेंट इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, तो एंड तक बना रहना बहुत जरूरी है। पहली बात तो आपको पता होना चाहिए 1 जुलाई को सीए डे होता है, तो 1 जुलाई 2023 को ही आईसीआई ने नया कोर्स यानी new scheme of education and training launch की थी। इससे पहले जिन बच्चों ने पुरानी स्कीम के लिए रजिस्टर करा रखा था उनको कन्वर्ट करने की जरूरत है अगर वो नए सिलेबस का पेपर देना चाहते हैं, मतलब ऑब्वियसली नया सिलेबस ही उनको देना पड़ेगा, पुराने वाला वैलिड नहीं रहा है। उनके लिए भी इन्होंने डेट रखी थी कि ओल्ड स्कीम के अंदर 1 जुलाई 2023 तक वो रजिस्टर कर सकते थे, और फिर दोस्तों उनको कन्वर्ट कराना बहुत जरूरी था। और चलो सीधा इंपॉर्टेंट डेट पे आते हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों देखो, इससे पहले एक बात बता दूं, बच्चा बोलता है कि मुझे फाउंडेशन कोर्स के लिए जब रजिस्टर कराना है तो फीस कितनी देनी है, तो राजे वो फीस आपको जो देनी है वो 9000 है। तो आप कितना लिखा है यहां 9000 लिखा है, लेकिन इस 9000 के अंदर आपको स्टडी मटेरियल और प्रोस्पेक्टस प्रोवाइड किया जाता है। अगर आपको आईसीआई का स्टूडेंट जर्नल चाहिए, वो क्या होता है, आईसीआई हर महीने सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ आपको इंफॉर्मेशन देता है या फिर कुछ आउटर इंफॉर्मेशन देता है जो आपके काम की होती है, वो एक किताब में छापता है, ऑनलाइन वो अवेलेबल होती है फ्री ऑफ कॉस्ट, लेकिन आपके घर पर भेज देता है। अगर आप घर पर चाहते हो उसको फिजिकल फॉर्म के अंदर हार्ड कॉपीज चाहते हो तो आपको चार सौ रुपए एक्स्ट्रा देने होंगे, तो फिर 9400 इसकी फीस हो जाती है। खैर काम की बात पे आते हैं जो आईसीआई ने लिखी हुई है। राजे आईसीआई ने लिखी है मेन बात, लो जी आ जाओ, आपका काम यहां बनेगा। लो जी आईसीआई ने लिख दिया, जो बच्चा CA foundation june 2024 का पेपर देना चाहता है उसको बिफोर फर्स्ट फरवरी 2024 जून के एग्जाम देने के लिए अपने आप को रजिस्टर कराना ही होगा, समझ रहे हो। और जो बच्चा दिसंबर में देगा उसको 1 अगस्त से पहले, बिफोर फर्स्ट अगस्त से पहले रजिस्टर कराना होगा। ठीक है जी, रजिस्टर करा लिया है सर, जिन बच्चों ने करा लिया है ओके, जिन्होंने नहीं कराया उनके लिए काम की इंफॉर्मेशन थी, कंफ्यूजन नहीं होना इधर उधर से, सीधा आईसीआई से वेरीफाइड इंफॉर्मेशन दी है। अब मुद्दा बनता है कि सर एग्जामिनेशन फॉर्म भी भरना पड़ता है। जी हाँ राजे, आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भी भरना होगा, और जब आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरना होगा हम बता देंगे। आईसीआई क्या बोल रहा है, आईसीआई बोल रहा है कि एग्जामिनेशन फॉर्म यूजुअली फरवरी के महीने में निकलेगा। जो दिसंबर में पेपर देंगे 2024 में, उनके लिए अगस्त के महीने में एग्जामिनेशन फॉर्म आ जाएगा, ये भर देना, आपका पेपर हो जाएगा। अब मुद्दे की बात बताता हूं, कौन बच्चा CA Foundation के लिए रजिस्टर कर सकता है। जो बच्चा 10वीं पास है वो CA Foundation के लिए रजिस्टर कर सकता है, लेकिन क्या वो पेपर दे सकता है? वो पेपर नहीं दे सकता। अगर आपको पेपर देना है तो 12वीं का एग्जाम में अपीयर आपको होना चाहिए, रिजल्ट आया है या नहीं आया मैटर नहीं करता। अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हो तो भी आप CA Foundation के एग्जाम में मतलब अपीयर हो सकते हो, लेकिन रजिस्ट्रेशन कराने से कोई प्रॉब्लम नहीं है 10वीं पास हो तो। जब आपने 10वीं पास करके CA Foundation के लिए रजिस्टर करा लिया तो ये रजिस्ट्रेशन आपका 4 साल तक वैलिड रहता है। अगर 4 साल के अंदर आपने CA Foundation पेपर पास नहीं किया तो आपको दोबारा से रजिस्टर कराना होता है, यानी फीस दोबारा से पे करनी पड़ेगी। और अब अगर एक बच्चा CA Foundation का पेपर पास नहीं कर पाया, वो दोबारा CA Foundation को अटेम्प्ट करना चाहता है, तो क्या उसे दोबारा रजिस्टर कराना होगा? नहीं। क्या दोबारा एग्जामिनेशन फॉर्म भरना पड़ेगा? यस, दोबारा एग्जामिनेशन फॉर्म भरना पड़ेगा। अब बच्चा पूछेगा सर CA Foundation के लिए रजिस्टर कराने का पूरा प्रोसेस बता दो। अगर आप चाहते हो कि पूरा प्रोसेस मैं बता दूं आपको, एक एक चीज, डॉक्यूमेंट, कैसे फीस जमा, हर एक चीज के साथ आपका काम आसान कर दूं, कमेंट सेक्शन में बता देना। रेलेवेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत जल्दी मैं लेकर आऊंगा, आपका काम आसान हो जाएगा। आज मैं इतना ही बताना चाहता था, बहुत मुद्दे की बात और काम की बात बताइए आपको, तो ध्यान रखना, अपने दिमाग में रखना, अपने दोस्तों को बता देना, कहीं उनसे कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिस ना हो जाए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।